एक गांव में सुरेश नाम का एक किसान रहता था। वह खेती किया करता था जिससे उसका भरण पोषण होता था। उसके कोई संतान नहीं थी। जब भी उसके संतान होती तो उसकी अकाल मृत्यु हो जाती। इस तरह उसकी छह संतानों की मृत्यु हो चुकी थी। दोनों पति पत्नी दुखी रहने लगे। फिर आस्ते आस्ते उसके दुखों का असर उसके पशुओं में पड़ने लगा। धीरे धीरे पशुओं ने भी दूध देना बंद कर दिया। खेतों में भी अनाज न के बराबर होने लगा। उनके खेत में एक पीपल का पेड़ लगा हुआ था, वह आस्ते आस्ते सूखने लगा। एक दिन दोनों पति पत्नी उस पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगे। उनकी रोने की आवाज एक महात्मा के कानों में पड़ी जो वहां से गुजर रहे थे। उन्होंने आकर पूछा,
क्या बात है बच्चा, क्यों दुखी हो, किस बात के लिए रो रहे हो?
मुझे लगता है कि हमारे नसीब में सुख नहीं है। जो भी संतान होती है उसकी अकाल मृत्यु हो जाती है। घर में पशु भी दूध नहीं दे रहे हैं, खाने के लिए अनाज भी नहीं है। हम किस तरह से अपना गुजर बसर करेंगे, अब हमें समझ नहीं आ रहा। हमारे खेत में यह पीपल का पेड़ जो हरा भरा था अब सूखने लगा है।
तुम चिंता मत करो, यह पीपल का पेड़ तुम्हारे दुखों को दूर करेगा। आज के बाद तुम इस पीपल के पेड़ को दूध, पानी और तेल से सींचना और रविवार को छोड़कर इस पेड़ में रोज संध्या को तेल का दिया जलाना और रविवार के दिन रोज सुबह सूर्य देवता को जल चढ़ाना। इतना करने से तुम्हारे ऊपर जो भी संकट है सब टल जाएगा।
फिर मंगला ने अगले दिन से महात्मा के कहे अनुसार पीपल के पेड़ में दूध, पानी और तेल चढ़ाना शुरू कर दिया और रोज शाम को वह पीपल के नीचे तेल का दिया जलाने लगा। धीरे धीरे उसके संकट भी कटने लगे, घर में खुशहाली आने लगी, खेत में भी फसल होने लगी, पशु भी दूध देने लगे और फिर एक साल के अंदर ही उसको एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। अब उसके घर में अकाल मृत्यु भी नहीं हो रही थी, सब कुछ सामान्य चल रहा था, जिससे उसका परिवार अब खुश रहने लगा। एक दिन सुरेश और उसका पुत्र कहीं जा रहे थे। उन्हें रास्ते में वही महात्मा मिले। महात्मा ने सुरेश से कहा,
कैसे हो बच्चा, अब कैसा चल रहा है? पीपल के पेड़ में पानी देते हो या नहीं?
महात्मा, आपकी कृपा से हमें पुत्र प्राप्त हुआ, आपकी बड़ी कृपा है। अब हमारे घर में भी सुख शांति है, सब कुछ सामान्य चल रहा है। अब हमें किसी प्रकार का कष्ट नहीं है। आपने तो हमारा जीवन बदल दिया।
पुत्र, मैंने तुम्हें कुछ नहीं दिया, सब कुछ तुम्हें तुम्हारे पितरों का दिया हुआ है। जो लोग पीपल के पेड़ को पानी, दूध और तेल से सींचते हैं, उसके घर में कभी भी दुख नहीं आता, उनके पितृ हमेशा उन पर खुश रहते हैं। पितरों की शांति के लिए हमेशा पीपल की पूजा करनी चाहिए। जो लोग पीपल की पूजा करते हैं, उनकी घर में हमेशा सुख शांति रहती है।
हमें पीपल की पूजा करनी चाहिए। कहते हैं पीपल के पेड़ में वर्मा, विष्णु और महेश वास करते हैं।